हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी aloo masala sandwich. इसे आप झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं aloo sandwich की रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो do like, share and subscribe. सबसे पहले हम आलू का मसाला बना के तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक पैन में एक चम्मच तेल लिया है। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा और हरी मिर्च ऐड किया है। अब मैंने यहाँ ग्रीन अनियन लिया है। आप नॉर्मल प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। प्याज को मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक फ्राई करेंगे। अब मैंने यहाँ मटर और टमाटर ऐड किया है। दोनों को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। उसके बाद कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसाले में हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी डालकर इसे अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट तक पकाएँगे। ये आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें आलू डालेंगे। मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दो मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएँगे। सभी चीज़ों को पकाते हुए दो मिनट हो गया है, मसाला हमारा तैयार है। अब इसमें हरा धनिया ऐड कर फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम sandwich बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ दो ब्रेड स्लाइस ली है। एक ब्रेड स्लाइस पर ग्रीन चटनी लगाएँगे और दूसरे पे टमाटो केचप। आप इसके जगह रेड चिली सॉस या शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो। अब हम एक ब्रेड पर आलू का मसाला स्प्रेड करेंगे। पूरे ब्रेड को अच्छे से कोट करते हुए मसाला स्प्रेड करेंगे। अगर आपको चीज़ sandwich पसंद है तो आप आलू के ऊपर चीज़ स्लाइस भी रख सकते हो। अब हम ब्रेड के ऊपर बटर स्प्रेड करेंगे। ऐसे ही सारे sandwich बना के तैयार कर लेते हैं। मैंने तवा गरम होने के लिए रख दिया था। जिस साइड हमने बटर लगाया था वो नीचे की तरफ़ रखेंगे और ऊपर भी बटर लगा देंगे। ब्रेड को हम दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक टोस्ट करेंगे। यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम लो रखना है, जिससे sandwich एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए हमारा sandwich बन के तैयार है। दोनों साइड से एकदम क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो फ्रेंड्स, हमारा टेस्टी sandwich बन के तैयार है। अब हम आपको काट के दिखाते हैं। ये देखिए, लग रहा है ना एकदम यम्मी टेस्टी। इसे आप सुबह शाम के नाश्ते के लिए भी बना सकते हैं, या आप ये sandwich बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।
सर्व करने के लिए हम इसे एक प्लेट में सजा लेंगे और टमाटो केचप के साथ सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.